They did not rest until he arrived. अब यहाँ पे देखो हमने नॉट का यूज कहाँ किया, हमने नॉट का यूज किया वर्ब से पहले, जनरल निगेशन, मतलब वर्ब और हेल्पिंग वर्ब से पहले यूज किया गया नॉट जो होता है वो जनरल निगेशन शो करता है। They did not rest until he arrived. ठीक है, हो गया। चलो अब एक चीज समझना सभी लोग, इसके पॉसिबल मीनिंग्स क्या हो सकते हैं। They did not rest until he arrived, क्या देखो दो सिचुएशन हो सकती हैं। They did not rest until he arrived, उन्होंने इंतजार जब तब तक नहीं किया जब तक वो आ गया। तो एक तो इसका मतलब ये निकलता है कि जब वो आ गया फिर उसके बाद उन्होंने रेस्ट शुरू किया, ठीक है, तब तक वो काम करते रहे जब तक वो नहीं आ गया, जब आ गया उसके बाद आराम शुरू किया। एक तो इसका मतलब ये है। दूसरा इसका मतलब ये भी है कि उन्होंने रेस्ट तो किया लेकिन तब तक नहीं किया जब तक वो आया, उससे पहले रेस्ट उन्होंने बंद कर दिया। तो इसके दोनों मीनिंग हो सकते हैं, जब आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको समझ में आएगा। They did not rest until he arrived, ठीक है, तो इसका मतलब उन्होंने तब तक आराम नहीं किया जब तक वो आया, उससे पहले ही बंद कर दिया, उससे पहले ही आराम करना बंद कर दिया, ठीक है। उस समय तक जैसे कोई पूछे कि how long did they rest, तो हमने लिख दिया they rested until he arrived, जब तक वो नहीं आ गया तब तक उन्होंने रेस्ट किया। तो अगर हम लिख दें they rested until he arrived, तो इसका मतलब उन्होंने रेस्ट किया जब तक वो आ नहीं गया तब तक। लेकिन अगर हम लिख दें they didn't rest until he arrived, तो इसके दो मीनिंग हो सकते हैं। इसका मतलब ये भी हो सकता है उन्होंने रेस्ट तो किया लेकिन तब तक नहीं किया जब वो आया, उससे पहले ही बंद कर दिया रेस्ट करना। मान लो रेस्ट करना उन्होंने शुरू किया दो बजे और उन्होंने रेस्ट किया चार बजे तक, लेकिन वो आया पर्सन पाँच बजे, तो उन्होंने रेस्ट तो किया लेकिन पाँच बजे तक नहीं किया, चार बजे तक ही किया। ये भी मीनिंग है। दूसरा मीनिंग जो आप सभी इसको पहले सबसे पहले पढ़कर समझते हो वो तो है ही है कि उन्होंने रेस्ट नहीं किया जब तक वो आ नहीं गया। कहने का मतलब जब वो आ गया उसके बाद उन्होंने इंतजार किया, है ना। तो इसके तो दोनों ही मीनिंग हो सकते हैं, ये मीनिंग भी और ये मीनिंग भी। तो डिपेंड करता है सिचुएशन पे, डिपेंड करता है सिचुएशन पे कि सिचुएशन क्या है। हम तो वहाँ हैं नहीं तो हमें क्या पता। तो इस ये एम्बिगुअस मीनिंग है, इसके इनमें से कोई भी मीनिंग हो सकता है। निगेशन में अक्सर एम्बिगुटी हो जाती है। मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। लो, मैंने एक सेंटेंस लिखा, यहाँ पे बताना सभी लोग। मैंने एक सेंटेंस लिखा, No news is good news. Negation की कहानी बड़ी टेढ़ी होती है। मैंने एक सेंटेंस लिखा no news is good news, आप इसका मीनिंग बताओ मुझे क्या है। इसका एक मतलब ये हो सकता है all pieces of news are bad, सारी खबरें बुरी ही हैं, कोई अच्छी नहीं है। इसका मतलब ये भी हो सकता है having no news is a good news, कोई खबर नहीं होना अच्छी खबर ही है। अब बताओ इसका मतलब आप क्या मानोगे, बोलो। Having no news is good news ये मीनिंग मानोगे, या all pieces of news are bad ये मीनिंग मानोगे? No news is good news का मतलब आप क्या मानोगे बताओ। No news is good news का मतलब हम क्या माने कि बहुत सी खबरें हैं हमारे पास लेकिन सारी बुरी हैं, अच्छी उनमें से एक भी नहीं है, ठीक है, ये मीनिंग माने। या हम इसका मतलब ये माने कि कोई अगर खबर नहीं है तो ये अच्छी खबर है, इसको अच्छी खबर ही मानो कि कोई खबर नहीं है। अब देखो इसके दोनों ही मीनिंग हो सकते हैं, ये मीनिंग भी हो सकता है, ये मीनिंग भी हो सकता है। हालाँकि अगर हम इसको एज अ प्रोवर्ब देखें, no news is good news ये एक प्रोवर्ब है, तो अगर हम इसको एज अ प्रोवर्ब देखें तो प्रोवर्ब के हिसाब से इसका मीनिंग ये होता है। अगर हम no news is a good news proverb को रेफर करें तो उसका मतलब यही होता है, having no news is good news, having no news is a good news, गलती से लिख गया, having no news is good news, कि कोई खबर नहीं होना अच्छी खबर है। मान लो हम कहीं से कोई न्यूज़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं लेकिन वहाँ से कोई न्यूज़ आ नहीं रही है, तो अगर न्यूज़ नहीं आ रही तो इसको भी अच्छा ही मानो, क्या पता जो न्यूज़ आए वो बुरी हो। लेकिन हमें पता है कि no news is good news का वो मीनिंग भी हो ही सकता है। अगर no news is good news को एक जनरल स्टेटमेंट माना जाए ना कि प्रोवर्ब, तो पहले वाला मीनिंग भी हो जाएगा, all news is bad, all pieces of news are bad. तो निगेशन का मीनिंग ना एम्बिगुअस होता है, स्पेशली जनरल निगेशन का। तो वहाँ पे हमें ये इस कॉन्टेक्स्ट मीनिंग से डराइव करना चाहिए, लेकिन हमारी उस तरीके की आदत होती नहीं है। जिस तरीके से हम इंग्लिश को पढ़ रहे होते हैं या हम पढ़ा रहे होते हैं तो हम क्या करते हैं कि हमारे दिमाग में जो सबसे पहले मीनिंग स्ट्राइक करता है हम उसी को सही मान लेते हैं। हम अगर थोड़ा सा रुकें और सोचें तो समझ में आ गया कि नहीं, इसके मीनिंग तो अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो अलग-अलग हो जाएँगे, ठीक है। तो हमें ये ध्यान रखना है। तो ये जो हमने लिखा ना they did not rest until he arrived, तो ये इसका मीनिंग एम्बिगुअस है कि ये दोनों में से कोई भी मीनिंग हो सकता है। लेकिन एक सेंटेंस देखो, मान लो मैं इसको ऐसे लिख दूँ, Not until he, not का यूज कर लूं मैं अनटिल को निगेट करने के लिए, नॉट अनटिल ही अराइव्ड, ठीक है। एडवर्ब है तो पहले लिखोगे तो इन्वर्टेड फॉर्म भी लिखनी पड़ेगी, तो हमने मेन क्लॉज में इन्वर्टेड फॉर्म लिख दिया। लेकिन not until he arrived did they rest, इसका मतलब क्या है? क्या इसके भी दो मीनिंग हो सकते हैं? अब हम नॉट लिखकर एम्फेसाइज कर रहे हैं टाइम को, नॉट अनटिल ही अराइव्ड मतलब ये काम तब तक नहीं हुआ जब तक वो आ नहीं गया, तो इसका मतलब ये काम फिर उसके बाद ही हुआ, ठीक है, क्योंकि नॉट से हमने एम्फेसाइज कर दिया ना अब अनटिल ही अराइव्ड को, तो जब हम नॉट से अनटिल ही अराइव्ड को एम्फेसाइज कर देंगे तो इसका मतलब वो काम इस समय तक नहीं हुआ, तो इसका मतलब फिर इसके बाद हुआ होगा। तो इसका जो मीनिंग है वो क्लियर कट है। Not until he arrived did they rest का मतलब है they rested only after he arrived, ठीक है। तो इसका मतलब डेफिनेट है, इसका मतलब यही है, they rested only after he arrived, उन्होंने आराम तभी किया जब वो आ गया, ठीक है। तो अगर हम नॉट लिखकर इस टाइम को निगेट कर दें तो इसका मतलब वो काम इस समय तक नहीं हुआ, तो फिर मतलब ये निकला कि अगर इस समय तक नहीं हुआ तो इसके बाद ही हुआ होगा, ठीक है। आया कुछ पकड़ में? चलो एक एग्जाम्पल और देखते हैं ऐसे ही। आपको पता है कि इसका मतलब क्या है, he would have gone there का मतलब क्या है, he would have gone there but he didn't, वो वहां जाता बट ही डिडंट, लेकिन वो वहां नहीं गया, तो इसका मतलब ये निकला कि वो वहां नहीं गया। बट यहाँ लिखा ही वेंट देयर, वो वहां गया। तो अब ये देखो दो मीनिंग हो गए, एक मीनिंग क्या है कि वो वहां नहीं गया, क्यों नहीं गया? क्योंकि बीमार था, बीमार नहीं होता तो जाता। दूसरा मीनिंग है ही वेंट देयर कि वो वहां गया, लेकिन इसलिए नहीं गया कि वो बीमार है, वो किसी और वजह से गया, ठीक है। अब क्या ये दोनों मीनिंग इसके हो सकते हैं? क्या इस सेंटेंस का मतलब ये भी हो सकता है कि वो वहां गया? क्या इस सेंटेंस का मतलब ये हो सकता है कि वो वहां नहीं गया? क्या मतलब है इसका कि वो पर्सन वहां गया कि नहीं गया? बताओ। ए सेंटेंस मीनिंग है या बी सेंटेंस मीनिंग है? अगर हम कहीं पे पढ़ें he did not go there because he was ill, तो इसका मतलब हम क्या माने कि वो वहां गया या वो वहां नहीं गया? बताओ, सोचो और बताओ, सोच के बताओ भाई, ऐसे तो सीखते हैं हम लोग।
इसके दोनों मीनिंग हो सकते हैं, ठीक है। इसका ये भी मीनिंग हो सकता है कि वो वहाँ नहीं गया, और इसका मतलब ये भी हो सकता है वो गया। मान लो कोई पर्सन है, हमने देखा वो किसी, किसी के दिमाग में ऐसा भी आ सकता है कि भाई ये मीनिंग अगर ये यहाँ पे इल लिखा हुआ है तो ये बाद वाला मीनिंग तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि इल है तब तो नहीं गया होगा, ये बीमार आदमी कहीं जाता थोड़ी है। तो मैं आपको बता दूँ, मान लो ये हॉस्पिटल जाने की बात हो रही है, क्लिनिक जाने की बात हो रही है, या केमिस्ट शॉप पे जाने की बात हो रही है। कोई पर्सन है वो क्लिनिक गया या हॉस्पिटल गया, तो हमने सोचा कि हॉस्पिटल इसलिए गया होगा क्योंकि बीमार है। तो हमने कहा नहीं, बीमार है तो है, लेकिन वो हॉस्पिटल बीमार होने की वजह से नहीं गया, उसको कोई दोस्त उसका वहाँ पर आया था तो बीमार होने के बावजूद भी वो गया। तो उसके जाने का रीज़न ये नहीं कि वो बीमार था इसलिए हॉस्पिटल गया दवा ववा लेने, वो हॉस्पिटल गया और वो बीमार भी था, लेकिन वो गया किसी दूसरी वजह से, ठीक है। तो इसके दोनों मीनिंग हो सकते हैं। ही वेंट देयर, वो गया वहाँ, लेकिन इसलिए नहीं कि वो बीमार था, बीमार था ऐसा नहीं कि वो बीमार नहीं था, लेकिन इसलिए नहीं गया कि बीमार था, वो गया दूसरी वजह से, वो वजह बीमार होना नहीं है। और he didn't go there because he was ill का मतलब आपको पता ही है, ठीक है, कि वो वहाँ नहीं गया क्योंकि वो बीमार था, बीमार नहीं होता तो चला जाता, बीमार था तो इसलिए नहीं गया। तो अब इसके दोनों मीनिंग निकाल रहे हैं, इसका मतलब ये भी है कि वो वहाँ गया, इसका मतलब ये भी है कि वो नहीं गया। तो जो जनरल निगेशन होता है ना, इसका मीनिंग कॉन्टेक्स्ट से डिराइव होता है, कॉन्टेक्स्ट में पता नहीं होता क्या होता है। तो अब हम करते क्या हैं, हम वही जो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि हम क्या करते हैं, हम जो पढ़ते हैं किसी सेंटेंस को और जो फर्स्ट मीनिंग हमारे माइंड में स्ट्राइक करता है हम उसी को मान लेते हैं कि यही मीनिंग है। थोड़ा रुको, थोड़ा ठहरो, दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो तो आपको वो मीनिंग भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो अब एक और क्वेश्चन देखते हैं, जाओ। मतलब इसी को अगर मैं ऐसे लिख दूं, इसी सेंटेंस को अगर मैं थोड़ा सा चेंज करके ऐसे लिख दूं, he went there not because he was ill. He went there not because he was ill. ठीक है, अब आप इस बार देखना, he went there not because he was ill, तो यहाँ पे नॉट का यूज हमने सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज से पहले किया है, ये क्लॉज है ना, और हमने क्लॉज से पहले नॉट को यूज कर लिया, तो ये जनरल निगेशन नहीं है, ये स्पेशल निगेशन है। ये हम सेंटेंस के पर्टिकुलर पार्ट को निगेट कर रहे हैं, पूरे जनरल सेंटेंस को निगेट नहीं कर रहे, ठीक है। तो अगर हम ऐसे लिख दें he went there not because he was ill, तो इसका भी एक ही मतलब है। क्या मतलब है इसका? He went there for some other reason.
तो इसका मतलब ये है, इसका मीनिंग एकदम डेफिनेट मीनिंग है। ही वेंट देयर, गया वो वहाँ, लेकिन किसी और वजह से, इसलिए नहीं कि वो बीमार था। तो अगर हम नॉट का यूज कर दें सबॉर्डिनेटिंग क्लॉज से पहले जो रीजन को रेफर कर रही है, तो इसका मतलब वो गया तो वहाँ, लेकिन इसलिए नहीं, किसी और वजह से गया, तो ये स्पेशल निगेशन होता। तो फाइव लीटर मिल्क, ठीक है, डिफरेंस समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे लिखा है नॉट, यहाँ पे लिखा है नो, बाकी सब सेम है। We have no more than five litre milk, we have not more than five litre milk, ठीक है। चलो कौन सा सही है कौन सा गलत है, और अगर दोनों सही है तो दोनों के क्या मीनिंग है बताओ। अब देखो, वैसे तो ये जो हमने यहाँ से डिस्कस किया, आप यहाँ से बात को समझ सकते हो, नहीं तो एक पॉइंट हमने डिस्कस किया था, मतलब असल में इस तरीके से हम जो पढ़ रहे हैं ना, इसमें हमें जोड़ना बहुत पड़ता है। इसमें आप ना लीनियर प्रोसेस को फॉलो नहीं कर सकते लैंग्वेज सीखने के लिए, आपको बहुत सी चीज़ें घुमा फिरा के मिलानी पड़ती हैं, ठीक है। तो मैंने आपको ना नो का एक यूज़ सिखाया होगा, आप लोग अगर भूल ना गए हो तो मुझे बताना उसका मीनिंग। जैसे मैंने लिखा यहाँ पर एक सेंटेंस, ठीक है, एंटोनिम के लिए, ऑपोजिट मीनिंग के लिए, नो का यूज़ हम ऑपोजिट मीनिंग के लिए भी करते हैं। तो अगर हम ऐसे लिख रहे हैं ना ही इज़ नो पुअर, तो इसका मतलब हम इनडायरेक्टली ये कह रहे हैं कि ही इज़ रिच, ठीक है। इसका मतलब ये है कि हम इनडायरेक्टली ये कह रहे हैं कि ही इज़ रिच, ठीक है। He is no poor, he is rich. He is no brave, he is cowardly. He is no tall, he is short. He is no wise, he is foolish. तो हम नो का इस तरीके से भी यूज़ करते हैं, जैसे एडजेक्टिव्स वगैरह होते हैं ना, जब उनके साथ में नो लिख देते हैं तो इसका मतलब जो इसका एंटोनिम है हम वो मीनिंग कन्वे करना चाहते हैं, अपोजिट मीनिंग कन्वे करना चाहते हैं, जो लिखा है उसका जो अपोजिट, मतलब जो लिखा है उसको काउंटर किया जा रहा है, ठीक है, ठीक। चलो अब यहाँ आ जाओ, we have no more than five litre milk. तो इसमें क्या होता है कि ये जैसे हमने जो नो लिखा है ये हमारा डिटर्मिनर है, ठीक है। अब हमने लिखा more than five litre milk, तो ये निगेशन मिल्क का है, मतलब पूरी फ्रेज का है क्योंकि डिटर्मिनर है। और ये जो नॉट लिखा है ये मोर देन फाइव लीटर का निगेशन है, ये मिल्क का नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये नॉट है, नॉट स्पेसिफिक निगेशन के लिए यूज हो रहा है, इसके लिए ये डिटर्मिनर नहीं है जो नाउन को या पूरी नाउन फ्रेज को निगेट कर दे, ठीक है, ये पूरी नाउन फ्रेज को कर सकते हैं निगेट। तो अब इनके मीनिंग का डिफरेंस समझना। अगर हम लिख रहे हैं he is no, we have no more than five litre milk, तो इसका मतलब है we have exactly We have exactly five litre milk, कि हमारे पास एग्जैक्टली फाइव लीटर मिल्क है, ज़्यादा नहीं है। इसका मतलब ये हो गया कि भाई हमारे पास ज़्यादा मिल्क नहीं है, हमारे पास पाँच लीटर है बस। ये इस सेंटेंस का मतलब है। अगर हम कहते हैं we have not more than five litre milk, भाई हमारे पास पाँच लीटर से ज़्यादा दूध नहीं है, तो पाँच लीटर से ज़्यादा नहीं होने का मतलब क्या हुआ कि पाँच लीटर हो सकता है, पाँच लीटर से कम हो सकता है, ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि we have five litre और लेस मिल्क, कि भाई हमारे पास पाँच लीटर या उससे कम है, मतलब मिनिमम पाँच लीटर तो है ही या फिर उससे कम ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने डबल निगेशन डिस्कस किया, फ्रेज और क्लॉज का निगेशन। बाकी आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye, good.